हलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं गॉसिप टाउन और मैं हूँ आपके साथ क्रतिका बिग बॉस सीजन सोला में कल के एपिसोड में कुछ ऐसा हुआ जिसकी कलपना किसी नहीं की थी जब बिग बॉस ने दिया घरवालों को टास्क तो इस दौरान शालीन भनौट से हो गई धक्का मुकी दरसल उनके हाथ में उस वक्त सूटकेस था और वो सूटकेस से उन्होंने धक्का दे दिया अरचना गौतम को और ये बात घरवालों को बिल्कुल भी रास नहीं आई है हाला कि अब बिग बॉस ने भी इस पर थोस कदम उठाया है और उन्होंने फैसला लिया है कि शालीन भनौट दो हफते के लिए नॉमिनेट हो गए हैं और साती सात वो जब तक इस घर में रहेंगे वो कभी कैप्टन नहीं बन पाएंगे अब इस पर जो शालीन भनौट के करीबी है वो काफी जादा नाराज में जरा रही है और इसी लिस्ट में निया शर्मा का भी नाम शुमार है जो की शालीन भनौट की बहुत अच्छी दोस्त है निया शर्मा ने एक ट्वीट करके ये बोला है कि मेरा दोस्त शालीन बहुत ज़ादा काम है बहुत ही ज़ादा धेर्रेवान है वो इस तरह की हरकत कभी भी नहीं कर सकता है बिग बॉस को इस तरह की कोई भी सजाद देनी ही नहीं चाहिए थी शाली ने जो भी किया है वो उसे गलती से हुआ है वो बिलकुल भी अपना टेम पर अच्छे जल्दी से लूज नहीं करता है वो बहुत ही ज़ादा समझदार है और चीजों को बखुबी समझता है इस बात से निया की ये साफ है कि वो बिग बॉस के लिए गए फैसले द्वारा बहुत ज़ादा आहत है और वो इस फैसले से बिलकुल भी खुश नहीं है और उनके मताबिक बिग बॉस को ऐसा फैसला नहीं लेना चाहिए था क्योंकि शाली ने कुछ भी जान बूच कर नहीं किया है बहराल इस पूरे मुद्धे पर आपका क्या रियाक्शन है कमेंट में आप हमें बता सकते हैं इस वीडियो में इतना ही